आप कितने भी अच्छे इंसान क्यों न हो आप किसी न किसी के कहानी में बुड़े जरूर होते हैं कोईला और मनुष्य दोनों की जलन तब सांत होती है जब वह स्वैंग राख हो जाए किसी को बांध सकूँ ये हक तो नहीं है मेरा खुद को आजाद कर लूँ ये फैसला ले लिया रिस्टो को प्यार की धूपनों दिखाई जाए तो अक्सर तकरार की सिलन उनमें घर बना लेती है आर्थिक इस्थिती कितनी भी अच्छी हो जीवन का सही आनंद लेने के लिए मानसिक इस्थिती का अच्छा होना जरूरी है जीवन में तीन चीजे जरूर हासिल करे विश्वास, संतोस और स्वास्त क्योंकि विश्वास सबसे अच्छा संबंध है संतोस सबसे बड़ा धन है और स्वास्त सबसे बड़ा उपहार है अगर कोई आपका दिल दुखाए तो बुड़ा मत मानना क्योंकि जिस पेर पर अधिक मीठे फल होते हैं उसको सबसे अधिक पत्थर पड़ते हैं उम्मीद कभी संसार से नहीं बलकि संसार को रचने वाले से रखनी चाहिए जिसने अपनों को बदलते देखा है वह जिन्दगी में हर परिष्थिती का सामना कर सकता है जजबात वहां जाहिर करो जहां उसकी कदर हो क्योंकि आख से गिरा आसू भी लोगों को पानी लगता है इस दुनिया में आये हैं तो यह हुनर भी सीखना होगा सिर्फ दुस्मनों से ही नहीं अपनों से भी संभल कर रहना होगा अच्छाई करते वक्त बदले में कोई उम्मीद मत रखो क्योंकि अच्छाई का बदला इंसान नहीं इस्वर देते हैं कर्म कोई भी करो लेकिन हमेशा एक बात याद रखो कि परमात्मा हमेशा ओनलाइन है जिंदगी एक प्रती ध्वनी है सब कुछ वापस आ जाता है मर्जी आपकी आप वापस क्या पाना चाहते हैं खुद पर विश्वास रखोगे तो एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब घड़ी दूसरे की होगी लेकिन समय आपका होगा प्रेम एक ऐसा अनुभव है जो मनुष्य को कभी हारने नहीं देता कल एक इनसान रोटी मांग कर ले गया और करोरों की दुआएं दे गया पता ही नहीं चला कि गरीब वो था कि मैं जिस घाव से खून नहीं निकलता समझ लेना वो जक्म किसी अपने नहीं दिया है खुशियाग तकदीर में होनी चाहिए तस्वीर में तो हर कोई मुश्कुराता है आप और तुम में बहुत फर्क होता है आपके सामने दुख बयान नहीं किया जा सकता लेकिन तुम के सामने दिल खोल के रख सकते हैं इतने भी अच्छे कर्म कर लो तारीब तो समसान में ही होगी अपनी अच्छाई पर इतना भरोसा रखो कि जो भी तुमें खोएगा यकीनन एक दिन रोएगा रेश चाहे गाड़ियों की हो या जिन्दगी की जीत्ते वो ही लोग है जो सही वक्त पर गियर बदलते हैं पिता के द्वारा डाटा गया पुत्र गुरू के द्वारा डाटा गया सिस्य और सुनार के द्वारा पीटा गया सोना ये सब आभूसन ही बनते हैं नए रिस्टे ना बने तो मलाल ना करना पुराने रिस्टे तूट न जाए बस इतना ख्याल रखना जिन्दगी की हर सुबह कुछ सर्ते लेकर आती है और जिन्दगी की हर साम कुछ तजुर्वे देकर जाती है बात करने का मज़ा तो उन लोगों के साथ आता है जिसके साथ बोलने से पहले कुछ सोचना ना पड़े पहाडों की तरह खामोस है आज कल के संबंद और रिष्टे, जब तक हम इधर से पुकारे नहीं, उधर से आवाज ही नहीं आती जिन्दिगी में पढ़ाया कोई नहीं होता, ये सिर्फ मन का वाहम है भरोसा रुका तो इंसान पढ़ाया, और सांसे रुकी तो सरीर मतलबी रिष्टा कोईले की तरह होता है, जब गर्म होता है तो हाथ जला देता है, जब धंडा होता है तो हाथ काले कर देता है सच और जूट बोलने वाले चेहरे को परखना सीख लो, क्योंकि यहां लोग जूट भी बहुत सफाई से बोलते हैं उम्र भर इंसान यही भूल करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आइना साफ करता रहा कुछ लोग जिन्दगी होते हैं, कुछ लोगों से जिन्दगी होती है, और कुछ लोग होते हैं तो जिन्दगी होती है मूह की बात सुने हर कोई, दिल के दर्द को जाने कौन, सोड़ गुल के बाजारों में खामोशी को पहचाने कौन खुद में जाकने का साहस होना चाहिए, दूसरों की सिनाक्त में तो हर सक्स माहिर होता है जिन्दिगी में जब भी आप तूटने लगो, तो सब्र जरूर रखना, क्योंकि जो बिखरता है, वही निखरता भी है चाय और चरित्र जब भी गिरता है, तो वह ऐसा दाग लगाता है, कि धोने से भी नहीं जाता फुसियां तो पराई होती है, सब में बाट दी जाती है, दर्द सिर्फ अपने होते हैं, इसे दिल में रखने परते हैं मौन किसी इंसान की कमजोरी नहीं, बल्कि उसका बड़पन होता है, वरना जिसको सहना आता है, उसको कहना भी आता है ना तेरी सान कम होती ना रुत्बा घटा होता कास जो गुशे में कहा वही हस के कहा होता